स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। ये जो की आप मेरे हाथ में देख रहे हैं वो बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। Maruti Swift base variant L X I petrol के साथ हमारे सामने खड़ी है। काफ़ी यार ज़बरदस्त गाड़ी है, मारुति के अंदर मोस्ट सेलिंग कार है एंड हैचबैक सेगमेंट की कार है। हैचबैक में भी आपकी मिड सेगमेंट में आती है। हैचबैक के अंदर तीन सेगमेंट्स आते हैं। एंट्री लेवल होता है जिसमें क्विड एंड ऑल्टो आती है। देन ये आपका मिड सेगमेंट आता है जिसमें swift हो गई, टियागो हो गई, देन प्रीमियम आता है, बलेनो, अल्ट्रोज, आई ट्वेंटी वगैरह, ये सारी गाड़ियाँ आती हैं। And petrol and C N G दोनों में गाड़ी अवेलेबल है। तो सारी चीज़ें यार वीडियो में कवर करेंगे, क्या कुछ फीचर इस गाड़ी के अंदर आपको मिलते हैं, क्या कुछ प्राइस रेंज है, क्या कुछ माइलेज है, सारी चीज़ें वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं यार, फ्रंट लुक से स्टार्ट करते हैं भाई। एंड कुछ इस तरीके की फ्रंट लुक आती है यार, देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लगती है। And one of the favourite car है यार लोगों की, मेरी भी पर्सनली काफ़ी फेवरेट कार है यार ये छोटी गाड़ियों में। एंड आप रेडिएटर ग्रिल देखेंगे तो भाई मैट फिनिश के अंदर आपको रेडिएटर ग्रिल मिलती है। एंड ये सेंटर में आपको मिलता है क्रोम का टच, सेंटर में क्रोम के साथ ही आपको मिलता है सुजुकी का लोगो। हेडलैम्प्स आपको हेलोजन बल्ब के साथ मिलते हैं सिंगल, एंड इधर आपको मिलता है टर्न इंडिकेटर। फॉग लैम्प वगैरह आपके मिसिंग है भाई, सिर्फ टॉप वेरिएंट में आते हैं जेड एक्स आई के अंदर। एंड अब बात करें इंजन वगैरह की तो 1.2 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन के साथ गाड़ी आती है जो आपको पावर डिलीवर करता है 86 bhp की एंड टॉर्क प्रोड्यूस करता है 113 न्यूटन मीटर का। एंड भाई अगर बात करें पावर एंड टॉर्क की तो सिमिलर ही है यार, जो 1.2 लीटर इंजन के साथ गाड़ी आती है नॉन टर्बो, सभी में आपको सेम ही पावर एंड टॉर्क मिलती है। एंड अब बात करते हैं भाई साइड प्रोफाइल की। एंड साइड प्रोफाइल आप देखो यार, कुछ इस तरीके की यार साइड प्रोफाइल आती है, काफ़ी शानदार लगती है यार गाड़ी देखने में। टायर साइज़ की बात करें तो आर फोर्टीन का टायर साइज़ आपको मिलता है स्टील रिम के साथ, व्हील कवर वगैरह नहीं आते हैं भाई। ये एसेसरी पार्ट है, अभी ब्रांड न्यू गाड़ी है, पाँच सात दिन पहले लिए, तो ये अलग से लगवाएं एसेसरीज में। टर्न इंडिकेटर आपको फेंडर पर मिलता है, बेस वेरिएंट है। O R V M matte finish के अंदर ब्लैक मिलते हैं, door handle and O R V M base variant के अंदर, बट ये बॉडी कलर भाई अलग से करवाए हैं। करीब ये कंपनी से आप कराते हैं शोरूम से तो करीब छः सौ रुपये का पर पीस पड़ता है। तो भाई चौबीस सौ रुपये के होते हैं आपके दोनों साइड के door handle O R V M body colour. या फिर यार ये ग्रे कलर के साथ गाड़ी खड़ी है, इसके अंदर आप नहीं भी कराओ ना तो भी कोई ज़्यादा फर्क नहीं आता। मैट फिनिश के अंदर आपको ब्लैक मिलेंगे जो आपके मैच हो जाते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो भाई 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस ये गाड़ी आपको ऑफर करती है। एंड अब बात करते हैं रियर प्रोफाइल की। एंड ये भाई कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। सेंटर में आप देखेंगे आपको सुजुकी का लोगो मिल जाएगा, swift की बैजिंग यहाँ पर मिल जाती है। चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको मिलते हैं बेस वेरिएंट से ही, A B S, E B D and दो एयरबैग ये स्टैंडर्ड कर दिए हैं गवर्नमेंट ने। एलईडी टेल लैंप्स आपको मिलते हैं, हाई माउंटेड स्टॉप लैंप आपको इधर मिल जाता है एंड टॉप पर आपको मिलता है एंटीना, नॉर्मल एंटीना है, इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह नहीं है, बट अगर आप अलग से लगवाते हैं तो आप कनेक्ट करा सकते हैं, इसलिए आपको मिलता है।
एंड बात करें बूट स्पेस की तो भाई बेस वेरिएंट है, इधर आपको रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता, मैंने पहले से ओपन करके रखा है, ड्राइवर साइड से ये आपका ओपन होता है। एंड कुछ इतना बड़ा आपको बूट स्पेस मिलता है 268 लीटर का बूट स्पेस ये गाड़ी आपको ऑफर करती है। एंड ये भाई कुछ सामान रखा है, गाड़ी का कवर है एंड ये रिफ्लेक्टर वगैरह कवर अलग से परचेज़ किया है शोरूम से करीब पंद्रह सौ रुपये का। एंड जो सीट है भाई आपकी हंड्रेड परसेंट फोल्डेबल है, पूरी सीट आप फोल्ड कर सकते हो इन इमरजेंसी अगर आपको बूट की नीड हो तो आपकी पूरी सीट फोल्ड हो जाएगी। एंड अब चलते हैं भाई गाड़ी के अंदर। अंदर आपको क्या कुछ फीचर ये गाड़ी आपको ऑफर करती है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एंड ये इंटीरियर आप देखो यार, फुल मैट फिनिश के अंदर ब्लैक आपको देखने को मिलता है सिंगल टोन के अंदर। एंड डोर्स वगैरह आप देखेंगे तो अगेन ये आपको सिंगल टोन प्योर प्लास्टिक मिलता है हर तरफ। भाई आपको कहीं भी सॉफ्ट टच का यूज़ नहीं किया है। ऑल विंडोज़ आपको मैनुअल मिलेंगी, इवन आपको फ्रंट विंडो भी पावर नहीं मिलती है। ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है यार, इवन अल्टो में भी आपको फ्रंट टू पावर विंडोज़ मिल जाती हैं, बट इसके अंदर भाई आपको चारों मैनुअल मिलती है। करीब एक लीटर की बोतल रख पाएंगे, इतना स्पेस मिलता है। एंड इधर आपको कोई डायरी वगैरह रखने के लिए स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर भाई आपको स्पीकर वगैरह के लिए जगह मिल जाती है, स्पीकर नहीं है, बेस वेरिएंट है, इंफोटेनमेंट आपको अलग से लगवाना होगा, तो स्पीकर के लिए आपको चारों डोर्स में जगह मिल जाती है। एंड अब बात करते हैं सीट्स वगैरह की, तो फुल्ली फैब्रिक सीट मिलती है भाई यहाँ पे, फोर वे मैनुअली एडजस्टेबल है, सिक्स वे एडजस्टेबल का ऑप्शन भी नहीं है। Front driver and co driver headrest आपको फिक्स्ड मिलने वाले हैं, ये भी आपको हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलते, जबकि वी एक्स आई के अंदर आपको हाइट एडजस्टेबल मिल जाते हैं। तो ये भी यार काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है यार, ये थोड़ा सा मारुति को करना चाहिए भाई, एटलीस्ट ये तो आपको है हाइट एडजस्टेबल देने चाहिए। एंड अब बैठते हैं भाई सीट पर, तो स्टेयरिंग व्हील आप देखो यार, फ्लैट बॉटम स्टेयरिंग व्हील मिलता है आपको एंड टिल्ट फंक्शन के साथ आता है, हाइट अकॉर्डिंग आप अप डाउन एडजस्ट कर सकते हैं। एंड इधर आप देखेंगे भाई तो ट्रैक्शन कंट्रोल आपको मिल गया, लाइट लेवलर आपको मिल गया। एंड अब करते हैं गाड़ी की इग्निशन ऑन। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मैं आपको दिखा दूँ, ये भी यार काफ़ी बेसिक सा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है यार। ये आप देखो भाई, ये <laughs> मिल रहा है आपको instrument cluster, single instrument cluster है भाई, स्पीडोमीटर है, आरपीएम मीटर वगैरह नहीं है। एंड एवरेज गाड़ी की 13 किलोमीटर की एवरेज शो कर रहा है, तो ये काफ़ी कम शो कर रहा है। 22.38 की एआरआई क्लेम करती है एंड कस्टमर फीडबैक 19 टू 20 के आते हैं, बट यहाँ पर एक काफ़ी कम एवरेज आपको शो कर रहा है। टाइम वगैरह यहाँ पर शो कर जाता है। एंड भाई जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है आपका वी एक्स आई से आपको डबल मिल जाता है, आरपीएम मीटर वगैरह भी आपको मिल जाएगा वी एक्स आई के अंदर एंड जेड एक्स आई के अंदर। एंड भाई इधर आप देखेंगे तो हज़ार्ड बटन आपको मिल गई, एसी पैनल आपका इधर हो गया। एंड इंफोटेनमेंट के लिए आपको जगह मिलती है, आप अलग से लगवा सकते हैं। सीरीज में अगर आप शोरूम से लगवाते हैं करीब ट्वेंटी एट थाउजेंड का आपका पड़ता है। एंड अगर आप बाहर से लगवाते हैं तो भाई आठ से दस हज़ार रुपये का आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम लग जाएगा। एसी आप देखेंगे बिल्कुल मैनुअल एसी आपको मिलता है। ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट आपको इधर मिल गया एंड इधर भी भाई आप अलग से लगवा सकते हैं। एसेसरीज में ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट आप लगवाओ या यूएसबी पोर्ट वगैरह लगवाओ, आपकी चॉइस है। फ़ोन वगैरह आप यहाँ पर रख पाएंगे, कुछ इतना स्पेस मिलता है। टू कप होल्डर्स आपके इधर आ गए। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है, ऑटोमेटिक का ऑप्शन भी आता है। एजीएस आपको मारुति ऑफर करती है। एंड इधर भाई आपको और कुछ स्पेस मिल जाता है थोड़ा सा, यहाँ पर वॉलेट वगैरह कॉइन वगैरह आप यहाँ पर रख सकते हैं।
टॉप पर आप देखेंगे तो बिल्कुल सिंपल आपको ए मिलता है, मैनुअल डिमिंग का फंक्शन भी आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा। एक रीडिंग लैंप आपको मिल जाता है भाई टॉप पर। एंड ग्लव बॉक्स की बात करें तो करीब इतना बड़ा आपको ग्लव बॉक्स मिलता है, ठीक ठाक है, उतना स्पेसियस तो मैं आप इसको नहीं बोलूँगा यार, ठीक है बस काम चलाऊँ। एंड अब चलते हैं भाई रियर वाली सीट पर। रियर में आपको क्या कुछ स्पेस ये गाड़ी आपको ऑफर करती है वो मैं दिखा देता हूँ, बट उससे पहले हम अपनी ड्राइवर सीट को कर लेते हैं अपनी height according adjust. And rear door handle आपको इधर मिलते हैं। एंड ये डोर किया भाई ओपन। एंड आप चलते हैं भाई गाड़ी के अंदर, स्पेस देख लेते हैं एक बार कितना मिल रहा है। तो नी रूम यार आप देखो, नी रूम तो काफ़ी अच्छा खासा आपको मिल जाता है। कुछ इस तरीके से अगर आप हाथ ओपन करते हैं तो ये मेरे पैर टच हो पा रहे हैं, स्पेस नहीं बचता, बट ठीक है भाई इतना नी रूम भी काफ़ी अच्छा खासा है। एंड मेरी हाइट 5.6 है तो ठीक है भाई मेरे लिए तो। एंड भाई थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी अच्छा खासा मिलता है, कोई इशू नहीं है, तीन लोग इजीली बैठ पाएंगे, इतना स्पेस आपको मिलता है। रियर वाले हेडरेस्ट जो हैं आपको ये भी फिक्स्ड मिलने वाले हैं, हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन इधर भी नहीं है। एंड अब बात करते हैं हेडरूम वगैरह की, तो ये यार हेडरूम आप देख लो भाई, कुछ इस तरीके से हाथ ओपन करते हैं तो इतना आपको हेडरूम मिलता है। तो हेडरूम भी भाई ठीक ठाक है, कोई इशू नहीं लगा यार मेरे को तो। तो यार headroom, leg room, shoulder room, इन नी रूम वगैरह इनकी तो यार कोई इशू मेरे को नहीं लगा रियर वाली सीट पे। बाकी जो दिक्कत है ना भाई, कोई रियर एसी वेंट, कोई चार्जिंग पोर्ट वगैरह, ऐसा कुछ भी ऑप्शन आपको नहीं मिलता। सिर्फ आपको यहाँ पर एक कप होल्डर मिल रहा है, बोतल होल्डर आप इसको बोल लो, एटलीस्ट कप होल्डर तो नहीं बोल सकते, सिंगल मिल रहा है भाई यहाँ पे। अब आप बोतल रखो या कप रखो वो आपकी चॉइस है। बाकी और कोई फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा रियर वाली सीट पे। बाकी स्पेस वगैरह ठीक ठाक है भाई, इसमें कोई दिक्कत मेरे को नहीं लगी। तो यार ये थी अपने सामने Maruti Swift base variant L X I petrol के अंदर। प्राइसिंग वगैरह की बात करें तो five lakh ninety nine thousand ex showroom cost करता है ये वाला वेरिएंट पेट्रोल के अंदर। एंड ये सिर्फ पेट्रोल के अंदर आता है भाई, सी एन जी में नहीं आएगा। सी एन जी में जो वेरिएंट आते हैं इससे ऊपर वाले दो वेरिएंट आते हैं, V X I and Z X I variant आपके सी एन जी में आते हैं। ये वाला वेरिएंट आपका सी एन जी के अंदर नहीं आएगा, सिर्फ पेट्रोल में आएगा। बाकी मेरे हिसाब से ना यार मेरे को ये वेरिएंट अच्छा नहीं लगा भाई, कुछ भी आपको नहीं मिलता इस वेरिएंट के अंदर। सिंपल अगर आप बोलो तो भाई इंजन चार पहिए एंड ये आपको बॉडी मिल रही है, ये बस आपको मिलता है। ना ही आपको फ्रंट टू पावर विंडोज मिल रही है, इवन आपको रिमोट सेंटर मैनुअल लॉकिंग भी नहीं मिलती भाई। आप की से चारों डोर लॉक कर पाओ एक ही डोर लॉक करने पर, ये भी आपको नहीं मिलता। आपको चारों डोर अलग अलग ऑल्टो की तरह लॉक करने होंगे, तो ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है यार। आप वी एक्स आई वेरिएंट पे जा सकते हैं, जो भाई आपका सेकंड बेस वेरिएंट या आप इसको मिड वेरिएंट आप बोल सकते हो, जिसमें आपके बेसिक नीड की चीज़ें सारी आ जाती हैं। ऑल पावर विंडोज़ आपको मिल जाएंगी, O R V M electric adjustable हो जाते हैं, इंफोटेनमेंट सिस्टम आ जाता है, रिमोट सेंटर लॉकिंग आ जाती है, एंड टर्न इंडिकेटर आपका ओ आर वी एम पे आ जाएगा। एंड भाई ये जो है आपका सी एन जी में भी अवेलेबल है, ये वाला वेरिएंट वी एक्स आई, ये आपको सी एन जी में भी नहीं मिलता। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करता हूँ अगर आप सी एन जी भी ले रहे हो तो फिर तो भाई आपकी मजबूरी हो जाती है वी एक्स आई लेना, अदरवाइज़ मैं कहूँगा आप पेट्रोल पे भी जा रहे हो तो भी आप वी एक्स आई पर जाओ यार। ये चीज़ें ना बेसिक नीड की है, ये आपको भाई अलग से आप लगवाओगे, आफ्टर मार्केट आप लगवाओगे, वारंटी में इशू आ सकता है भाई, एंड ये आपकी चीज़ें फिर सारी इंश्योरेंस में भी कवर नहीं होंगी, वो आपके पैसे वेस्ट गए। आप रीसेल भी करते हो ना उस टाइम भी उन चीज़ों की वैल्यू काउंट नहीं होती है। तो भाई बाकी आपकी चॉइस है, आपने ये लेनी है या वी एक्स आई लेनी है। बाकी ब्लैक कलर में भी गाड़ी अवेलेबल है, बट ब्लैक कलर आपको सिर्फ देखने को मिलेगा टॉप वेरिएंट के अंदर, जेड एक्स आई के अंदर एंड ओनली सी एन जी के अंदर आपको मिलेगा। बाकी भाई आप देख लो अब आपने कौन सा लेना है। मेरे हिसाब से तो भाई वी एक्स आई ठीक ठाक वेरिएंट है, उसमें आपको बेसिक नीड की चीज़ें भी मिल जाती हैं एंड सी एन जी में भी अवेलेबल है। जो चीज़ें लोगों को बेसिक नीड में चाहिए वो चीज़ें आपको सारी मिल जाएंगी। एक्स शोरूम की बात करें तो भाई करीब आपका उसका छः लाख के आसपास एक्स शोरूम आपको पड़ता है, सॉरी पाँच नब्बे के आसपास एक्स शोरूम पड़ता है, दस हज़ार रुपये और आपके इंश्योरेंस एंड रजिस्ट्रेशन वगैरह में बढ़ जाते हैं, तो टोटल आपके एक लाख रुपये आपको कॉस्टली पड़ता है इस वाले वेरिएंट से। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी यार हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, एंड यार वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.